पर्यटन नगरी डलहौजी में जारी बरफवारी के चलते जहां ट्राफिक जाम की समस्या पैदा हो रही है तो वहीं हिमपात के चलते सैलानियों में उत्साह नजर आ रहा है फिसलन के खत्रे के चलते वाहनों के लिए स्थिती खत्रनाक बन गई है वहीं अगर परिशद डलहौजी की और से बर्प हटाने का काम जारी है उधर प्रदेश की राजधानी शिमला में हिमपात के चलते पुराक्षेत्र बर्प से सराबूर नजर आ रहा है तो वहीं बाहरी राज्यों से पहुंचे सैलानियों में बर्प देखने का उत्साहब दोगुना नजर आ रहा है बताते चलें की बर्प के चलते वाहनों के आलावा राहगीरों को भी फिसलन की समस्या पेश आ रही है कुपमंडल मुख्याले चुवाडी तथा जिला मुख्याले चंबा के बीच स्थित परेटन स्पोर्ट जोथ हमीशा से सलानियों की पसंदीदा जगह रहा है शनिवार को जोथ पर पहुँचे सलानी बर्प में अठ खेलिया करते नजर आए जोथे समय पूरी तरह से बर्प से भरा हुआ है प्रदेश के लावा पंजाब तथा जम्मू कश्मीर रादिपडोसी राज्यों से सलानी यहां बर्प को देखने पहुनूचते हैं हिमाजल टॉप न्यूज के लिए शिमला से जैस नेही डलाहौजी से सोनू टंडन जोग से सोनू मन कोटिया की रिपॉर्ट हुआ है